दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ 2024 में हाल ही में रिलीज हुई South Cinema की एक और बेहतरीन मूवी को, जिसका नाम है Aavesham. Aavesham मूवी की कहानी सिंपल है, लेकिन एक्शन सीक्वेंसेस, सिनेमाटोग्राफी काफी बढ़िया है, जो कि हमें एंगेज करके रखती है। कहानी कुछ ऐसी है जो कि तीन दोस्त हैं और वो साथ इंजीनियरिंग करने बेंगलोर जाते हैं और वहाँ पर उन्हें नंगा करके उनके साथ रैगिंग की जाती है। उनके साथ बहुत कुछ गलत होता है। अब वो लोग इससे बचने के लिए ऐसा क्या करेंगे, इन सारे सवालों के जवाब आप लोगों को इस वीडियो में मिल जाएंगे। वेल, बिना देरी किए चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ, जिस मूवी का नाम है Aavesham, जिसे डायरेक्ट किया है जीतू माधवन ने और आईएमडीबी रेटिंग है 8.0 आउट ऑफ 10। रेटिंग भी काफी बढ़िया है, इससे मालूम चलता है मूवी कितनी बढ़िया होगी। वेल, शुरू करते हैं मूवी की कहानी को। मूवी की स्टार्टिंग में हम केरल का एक सीन देखते हैं। वहाँ के कुछ पेरेंट्स अपने बच्चों को बेंगलोर के एक बहुत ही बड़े इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन करवाने के लिए जा रहे होते हैं। जब कुछ पेरेंट्स एडमिशन फॉर्म को फिल कर रहे होते हैं तो बीके नाम का एक व्यक्ति उन पेरेंट्स के पास आता है और उन्हें बोलता है कि यहाँ का हॉस्टल कुछ खास नहीं है, यहाँ के हॉस्टल का एटमॉस्फेयर आपके बच्चों के लिए ठीक नहीं है, यहाँ पढ़ाई कम मस्ती ज्यादा होती है, यही पास ही में मेरा एक पीजी है, वहाँ का एनवायरनमेंट काफी बढ़िया है और बच्चों के लिए पढ़ाई के लिए बेस्ट है और फीस भी बहुत कम है। ये सुनने के बाद पेरेंट्स भी इसके लिए मान जाते हैं और स्टूडेंट को और पेरेंट्स को भी लगता है कि अगर वह बाहर रहेंगे तो इन लोगों को फ्रीडम मिलेगी और अपने मन की चीजें कर पाएंगे। इस तरह से कुछ पेरेंट्स अपने बच्चों को बीके के पीजी में भेज देते हैं। इस पीजी में तीन लोगों की बहुत ही अच्छी दोस्ती हो जाती है। उन लड़कों का नाम होता है बीबी, दूसरे का नाम होता है अज्जू और तीसरे का नाम होता है शांतन। अब उस पीजी में काफी मस्ती होती है। शाम के वक्त बियर, दारू, सिगरेट वगैरह वगैरह सब कुछ चलता है और ये लोग काफी इंजॉय करते हैं। दूसरी तरफ कॉलेज के सीनियर ईयर्स की एक बहुत बड़ी गैंग होती है। सारे सीनियर्स जूनियर्स की बहुत ही बुरी तरह से रैगिंग करते हैं। इस गैंग का नाम होता है कुटिया गैंग। एक दिन कुटिया गैंग वाले बीके पीजी में रहने वाले फर्स्ट ईयर के एक लड़के को बहुत मारते पीटते हैं। वो लड़का अपनी पीजी में आकर अपने दोस्तों से बोलता है कि सीनियर्स ने मुझे मारा। अज्जू और उसके साथी भी वहीं होते हैं। अज्जू पीजी में रहने वाले सभी लोगों को बोलता है कि हम लोग होटल में 22 लोग हैं और वो सिर्फ गिने चुने 10 लोग हैं। अगर हम लोग यूनिटी के साथ रहेंगे तो लोग हमारा कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। जिसके बाद वह लोग अपना एक ड्रेस कोड बनाकर हर वक्त साथ रहने लगते हैं, जिससे कुटिया गैंग भी उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाती। इसी बीच एक दिन दो सीनियर्स शांतन को फॉलो करते हुए बीके पीजी के पास पहुंच जाते हैं। वो शांतन के साथ रैगिंग करने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन अज्जू इन दोनों सीनियर्स से कहने लगता है कि देखो, यह कॉलेज नहीं है, तुम सिर्फ कॉलेज में ही सीनियर हो। अब ये दोनों सीनियर्स अज्जू को सबक सिखाना चाहते हैं, लेकिन या तो सिर्फ दो आदमी थे। इन दोनों लड़कों में से एक का नाम होता है कुटियर। अब इनके जाने के बाद अज्जू थोड़ा बहुत घबराने लगता है और अपने दोस्तों के पास आकर कहता है कि शायद बदला लेने के लिए वो दोनों लड़के आज रात दोबारा हमारे पीजी पर आएंगे, लेकिन हम सारे लोगों को एक यूनिटी के साथ उन लोगों का सामना करना होगा। इसके बाद रात को सारे जूनियर्स अपने हाथ में रॉड लेकर सीनियर्स का इंतजार करते हैं।
रात होने के बाद उसी तरह से सारे सीनियर्स इनके पीजी पर आते हैं, लेकिन ये लोग दस लोग नहीं होते, बल्कि सौ से भी ज़्यादा होते हैं। यहाँ आने के बाद सारे सीनियर्स जूनियर्स को बहुत मारते पीटते हैं और इतनी बड़ी गैंग को देखकर अज्जू के दोस्त हथियार फेंक देते हैं और अज्जू का साथ छोड़ देते हैं। उसके बाद क्या था, सारे सीनियर्स मिलकर अज्जू, शांतन और बीबी को बहुत मारते पीटते हैं और उनके सारे कपड़े भी निकलवा देते हैं, उन्हें नंगा कर देते हैं। कुछ देर बाद कुटिया भी उनको पीटता है और उन्हें अपने सामने बिठाकर उनसे बोलता है कि आज के बाद से तुम तीनों मेरे गैंग के मेंबर्स हो और तुम्हें अगर कोई भी दिक्कत हो तो तुम मुझसे बात कर सकते हो। यह बोलकर कुटिया अपने दोस्तों के साथ वहाँ से चला जाता है। इसके बाद अज्जू अपने दोस्तों से बोलता है कि मैं यह बेइज्जती कभी नहीं भूलूँगा। कुटियर को लोकल का सपोर्ट है, अब हम लोगों के पास भी एक लोकल सपोर्ट होना चाहिए। हालाँकि कुटियर ने हम तीनों को अपनी गैंग में शामिल कर लिया है, लेकिन ये बदनामी मैं कभी नहीं भूल पाऊँगा। मैं उससे बदला लेकर ज़रूर रहूँगा। अब हम तीनों हर रोज एक लोकल बार में जाकर एक गुंडे की तलाश करके उससे दोस्ती बढ़ाएँगे, तो ऐसे हमारे पीछे भी एक लोकल सपोर्ट तैयार होगा। बीबी और शांतन भी इस प्लान के लिए हामी भर देते हैं और अब ये लोग हर रात लोकल बार के पास जाकर कुछ लोकल गुंडों से दोस्ती करने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन कोई भी इन तीनों से दोस्ती नहीं करना चाहता था। ऐसे ही एक रात ये तीनों एक बार में जाते हैं तो उन्हें मालूम चलता है कि इस बार का ओनर भी एक बहुत बड़ा गुंडा है। अब ये लोग सोचते हैं कि किसी भी तरह से इस बार के ओनर से दोस्ती कर लेंगे, लेकिन वो गुंडा इन तीनों को भाव नहीं देता। ये लोग बहुत ही निराश हो जाते हैं। इस बीच एक दिन रंगा नाम का एक बंदा बीबी के पास आकर उससे सिगरेट जलाने को बोलता है। रंगा के गले में हाथों में बहुत सारा सोना होता है और दिखने में भी वो एक गुंडा होता है, लेकिन ये तीनों रंगा को इतना भाव नहीं देते कि या तो बस ऐसे ही शो ऑफ़ कर रहा होगा। जब ये तीनों टेबल पर बैठे होते हैं तभी इस बार का ओनर रंगा के पास आकर उसको सलाम करने लगता है। ये देखकर इन तीनों के तो होश ही उड़ जाते हैं, इनके पैरों से जमीन ही खिसक जाती है। इन तीनों ने सोचा था कि रंगा कोई छोटा मोटा गुंडा होगा जो बस शो ऑफ़ कर सकता है, लेकिन इस बार का ओनर ही बहुत बड़ा गुंडा है और वो गुंडा रंगा को सलाम कर रहा है, तो रंगा कितना बड़ा गुंडा होगा। अब ये तीनों सोच लेते हैं कि कुछ भी करके रंगा से दोस्ती कर लेंगे। जिसके बाद बीवी बहुत ही हिम्मत जुटाकर रंगा के पास आता है और रंगा बीवी को देखकर पहचान लेता है कि इसने ही इसको सिगरेट दिया था। रंगा बीवी और उसके बाकी दोस्तों को भी अपने टेबल पर बिठाकर इनके साथ दारू पीने लगता है। इन तीनों के पास पीने के लिए पैसे नहीं होते तो रंगा इन तीनों को अपने पैसों से पिलाता है और इनके साथ बहुत एंजॉय करने लगता है। कुछ देर बाद रंगा इन तीनों से बोलता है, मुझे आज किसी दूसरी जगह पर जाना है, कल हम लोग दोबारा मुलाकात करेंगे, कल तुम तीनों ज़रूर आना। अब बाहर से बाहर आने के बाद अज्जू बोलता है कि अब तो हमारा प्लान कामयाब होने ही वाला है। रंगा तो बहुत बड़ा गुंडा है, उसके साथ अच्छी तरह से दोस्ती बढ़ाकर उस कुटिया को पिटवा जाएँगे। यही सोचकर दूसरी रात भी ये तीनों उस बार में जाते हैं और रंगा से मुलाकात करते हैं। रंगा भी इन तीनों की कंपनी बहुत एंजॉय करने लगता है, अपने पैसों की दारू इन्हें पिलवाने लगता है और अपनी सारी गैंग को इन तीनों से मिलवाता है। रंगा बोलता है कि आज के बाद ये तीनों मेरे लड़के हैं। रंगा की गैंग में चार मेन लोग होते हैं, अम्बल नान, जप्पन, जैकी और रॉकी। ये जैकी और रॉकी नॉर्थ इंडियन होते हैं और ये तीनों उन गुंडों के साथ रहने लगते हैं और पढ़ाई लिखाई करना बंद कर देते हैं। ये लोग रात में दारू पीते, लेट नाइट अपने पीजी पर आते और कॉलेज में सोते हैं। एक दिन अज्जू रंगा से पूछता है कि भाई आप इतनी बड़ी पोजीशन पर कैसे आए?
अम्बल इन तीनों को रंगा की कहानी सुनाता है कि रंगा भाई जब स्कूल जाया करते थे तो एक जूस की दुकान पर पार्ट टाइम काम किया करते थे। रंगा उस जूस वाले बंदे को अपना बड़ा भाई मानता था, लेकिन वो बंदा रंगा को कुछ नहीं समझता था और रंगा ने जो अपनी कॉलेज के लिए पैसे जमा करके रखे थे, वो उन पैसों को चुराकर शेयर मार्केट में इन्वेस्ट कर देता है। लेकिन कुछ दिनों बाद यही इन्वेस्टमेंट दस गुना बढ़ जाती है, लेकिन वो जूस वाला बंदा वो पैसे रंगा को बिना दिए चुपके से एक फालतू ज़मीन खरीद लेता है। रंगा यह सारी चीज़ें जानता था, लेकिन उस जूस वाले बंदे को कुछ नहीं कहता, क्योंकि रंगा उस बंदे को अपने बड़े भाई के जैसा मानता था। कुछ दिनों बाद वो जूस वाला बंदा उस खरीदी हुई ज़मीन को रंगा के नाम कर देता है। इसी बीच एक दिन इनके जूस की दुकान पर रेडी नाम का आदमी अपने आदमियों के साथ आता है और रंगा से बदतमीजी करने लगता है। रंगा रेडी के आदमियों को बहुत मारता है। रेडी को रंगा बहुत पसंद आता है, इसलिए वह उसे अपनी गैंग में शामिल कर लेता है। रेडी रंगा की मदद से बेंगलोर पर राज करना चाहता था। उसके रास्ते में जो कोई भी आता, वह रंगा के हाथ मरवाते रहता था। कुछ दिनों बाद रंगा रेड्डी की गैंग से अलग अपनी खुद की पहचान बनाता है। अब रंगा के नाम पर वह बेस्ट ज़मीन थी। उस ज़मीन पर इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने वाला होता है। अचानक से रंगा की ज़िंदगी बदल जाती है। जब यह बात उस जूस वाले बंदे को मालूम चलती है तो वो रंगा के पास आकर ज़मीन को हड़पने की कोशिश करता है। लेकिन रंगा गुस्से में आकर उस बंदे को ही अपने घर में मारकर दफना देता है। अब कहानी वापस से प्रेजेंट में आती है। इन तीनों को यकीन नहीं होता कि यह कहानी रंगा की है, कि ये कोई पिक्चर की स्टोरी है। और रंगा इन तीनों को अपने साथ झगड़े पर भी ले जाता है, लेकिन उस वक्त झगड़ा होता है। रंगा सामने वाले को नहीं मार रहा होता तो ये तीनों यही बात अम्बल को पूछने लगते हैं कि रंगा तो बहुत बड़ा गुंडा है तो यह दूसरे को क्यों नहीं मार रहा? अम्बल बताता है, रंगा ने अपनी माँ से मरते हुए वादा किया था कि वो किसी से लड़ाई नहीं करेगा और उसके बाद रंगा की माँ की डेथ हो गई। इसलिए रंगा कसम खाता है कि वह अपनी माँ के लिए किसी पर भी हाथ नहीं उठाएगा। ऐसे ही एक दिन जब रंगा इन तीनों को उनकी पीजी के पास ड्रॉप करने के लिए आता है तो बीवी के दोस्त बीवी से पूछने लगते हैं कि यह बंदा कौन है। बीवी कहने लगता है कि वो तो मेरा बड़ा भाई है। तो रंगा यह सुनने के बाद बहुत इमोशनल हो जाता है कि बीवी ने रंगा को बड़े भाई का औहदा दिया है। अब ये तीनों देर रात को अपने पीजी में आए थे, इसलिए बीके इनको पीजी के अंदर आने नहीं देता। तो रंगा उन्हें अपने घर लेकर चला जाता है और वहाँ पर उनकी ज़रूरत के सभी चीज़ें मौजूद होती हैं। साथ ही रंगा इन्हें कॉलेज जाने के लिए अपनी मनपसंद बुलेट बाइक भी दे देता है। तो दूसरे दिन ये तीनों खुशी से उस बाइक पर अपनी कॉलेज जाते हैं। यह देखकर कुटिया इन तीनों को अपने पास बुलाकर बोलता है कि हालाँकि तुम तीनों मेरी गैंग के मेंबर्स हो, लेकिन फ़र्स्ट ईयर में ही बाइक से कॉलेज आना यह कुछ ज़्यादा हो गया। कल से तुम सब बाइक से नहीं आओगे, यह बोलकर इनकी बाइक को कॉलेज के बाहर पार्क कर देता है। यह देखकर इन तीनों को बहुत गुस्सा आता है कि किसी भी तरह से रंगा को कुटियन के बारे में बताकर उसे पिटवाना होगा, तब इसे अकल आएगी। उसी रात जब ये तीनों बार में होते हैं तो एक बंदा बीवी से झगड़ा करने लगता है। यह देखकर रंगा को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो एक बोतल लेकर उसके सर पर मार देता है। यह देखकर तीनों शौक हो जाते हैं। इसका मतलब यह था कि रंगा इन तीनों के लिए दूसरों को पीट भी सकता है। तो इसी मौके का फ़ायदा उठाते हुए तीनों अपने साथ जो हुआ वो रंगा को बताने लगते हैं कि हमारे कॉलेज में एक सीनियर है जिसका नाम कुटियर है। उसने हम तीनों को नंगा करके मारा।
रंगा यह सुनकर गुस्से में आ जाता है और कहने लगता है कि कल मैं तुम्हारे साथ कॉलेज आऊँगा, दिखा हुआ बंदा कौन है। और दूसरे दिन होते ही रंगा अपने चाहिए चार लोगों के साथ अम्बल नान, जप्पन, जैकी और रॉकी के साथ कॉलेज पर जाता है। इधर बीबी कुटियर को कॉल करके बहुत गालियां देने लगता है। कुटियर को गुस्सा आ जाता है और वो अपनी गैंग के साथ कॉलेज आता है और बीबी को दो चार थप्पड़ लगाने लगता है। जब यह चीज रंगा देखता है तो उसका खून खौलने लगता है। रंगा अपने चारों आदमियों से बोलता है कि उन चारों लोगों के हाथ पैर तोड़ दो। उसके बाद वो चारों कुटियर की गैंग के लड़कों को बहुत बुरी तरह से पीटने लगते हैं। रंगा वहाँ मौजूद सारे लोगों से कहने लगता है कि ये तीन मेरे आदमी हैं, अगर कोई भी इन पर हाथ उठाएगा और यही हालत होगी। इस घटना के बाद कॉलेज में सारे लोग इन तीनों को देखकर डरने लगते हैं। कुटियर की गैंग भी इन तीनों को देखकर अपना सर नीचे झुकाकर चलने लगती है। अब इस बीच कॉलेज में एग्जाम होते हैं और ये तीनों ढंग से एग्जाम नहीं लिखते। एक दिन बीबी की माँ बीबी को कॉल करने लगती है, लेकिन उस वक्त बीबी नशे में होता है तो वो फोन रंगा उठाता है। बीबी ने रंगा के बारे में अपनी माँ को बताया होता है कि रंगा मेरे बड़े भाई जैसा है, तो रंगा बीबी की माँ से बात करने लगता है और इमोशनल हो जाता है। कुछ दिनों बाद एग्जाम के रिजल्ट आते हैं और ये तीनों सारे सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं। कॉलेज के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर इन तीनों को अपनी केबिन में बुलाकर बहुत डांटते हैं और बोलते हैं कि पंद्रह दिनों के बाद दोबारा एग्जाम होंगे, अगर तुम तीनों दोबारा फेल हो गए तो मैं तुम्हारे माँ बाप को बुलाकर तुम्हारी करतूतों के बारे में बता दूंगा और तुम सबको कॉलेज से निकलवा दूंगा। अब ये तीनों सोच लेते हैं कि जब तक एग्जाम खत्म नहीं होते ये तीनों रंगा से मुलाकात नहीं करेंगे। तो उसी रात ये तीनों रंगा से मुलाकात करने के लिए जाते हैं डायरेक्टर की बात बताने के लिए, लेकिन उस वक्त रंगा रेड्डी के साथ मिलकर कुछ डीलिंग कर रहा होता है। रेड्डी के जाने के बाद रेड्डी के कुछ आदमी वहां आते हैं रंगा को मारने के लिए। यहाँ पर एक जबरदस्त फाइट होती है। रंगा अपनी गाड़ी से उन सारे लोगों को कुचलने लगता है और अपने आदमियों को बचा लेता है। अब खून खराब देखकर यह तीनों बहुत डरने लगते हैं और सोचते हैं कि आज के बाद ये तीनों सेटलमेंट पर नहीं जाएंगे। इसके बाद ये तीनों अपने दोस्तों से नोट्स लेकर प्रिपरेशन करने लगते हैं। दूसरे दिन कॉलेज खत्म होने के बाद यह तीनों रंगा के घर जाते हैं उसे डायरेक्टर की बात बताने, लेकिन वहाँ काफी भीड़ होती है और बहुत सारा शोर शराबा हो रहा था क्योंकि आज रंगा का बर्थडे होता है। यहाँ पर जबरदस्त तरीके से पार्टी सार्टी होने लगती है और यह तीनों भी उस पार्टी में शामिल होकर बहुत एंजॉय करने लगते हैं। रात भर जागने की वजह से दूसरे दिन यही तीनों अपनी कॉलेज में आकर सोने लगते हैं। उसके बाद ये तीनों आपस में बात करने लगते हैं कि चलो कल तो रंगा का बर्थडे था, लेकिन आज हम तीनों रंगा के पास जाकर सच बता देंगे कि एग्जाम खत्म होने तक हम तुमसे मिलने नहीं आ सकते। अब एग्जाम के लिए सिर्फ चौदह दिन ही बाकी हैं। तो इस तरह से यह तीनों अपनी कॉलेज खत्म होने के बाद रंगा के घर के पास जाते हैं, लेकिन उस वक्त रंगा एंजॉय करने के लिए दो लड़कियां को बुलाकर इन तीनों को कमरे में भेजने लगता है, लेकिन ये तीनों डर के मारे कमरे से बाहर भाग जाते हैं। इसी बीच में रंगा को यह बात मालूम चलती है कि इसके खास दो बंदे जैकी और रॉकी यहाँ से भाग निकल गए, क्योंकि जिस रात रेड्डी के आदमियों ने रंगा पर हमला किया था उस दिन ये दोनों मरते मरते बचे थे। इसलिए वो दोनों जाते हैं। रंगा अपने आदमियों से कहता है कि किसी भी तरह से उन दोनों को ढूंढो दोनों मुझे धोखा देकर भाग गए। रंगा का गुस्सा देखकर यह तीनों यही सोचने लगते हैं कि आज रंगा भाई तो बहुत गुस्से में है, हम बाद में बात करते हैं। अब रंगा को शांत करने के लिए उसका मनपसंद गेम खेलने के लिए बोलता है। इस गेम का नाम होता है डैम सडास। इस गेम में मूवी का नाम गैस करना होता है। रंगा और बीबी एक टीम में होते हैं। गेम काफी मजे से चलता रहता है और जब रंगा की बारी आती है तो बीबी मूवी के नाम को गैस नहीं कर पाता। रंगा इस गेम को बहुत ही सीरियसली लेने लगता है और रंगा की एक और आदत होती है, जो कोई भी रंगा का क्लोज आदमी उसको हर्ट करता है तो रंगा उस बंदे की पीठ के पीछे चाकू से स्क्रैच करता है। रंगा बीबी के साथ भी वही करने वाला होता है क्योंकि बीबी मूवी के नाम को गैस नहीं कर पाता। लेकिन उसी वक्त वह लड़की जिसे रंगा ने एंजॉयमेंट के लिए बुलाया था वह सही नाम बता देती है और बीबी बच जाता है। अब बीबी अज्जू और शासंत को यह बात मालूम चलती है कि जिस घर में यह तीनों रह रहे हैं उसी घर में रंगा ने उस जूस वाले बंदे को मारकर दफना दिया था और यह घर रंगा का पुराना घर होता है। तो यह जानने के बाद इन तीनों के तो होश ही उड़ जाते हैं। डर के मारे यह लोग उस घर से बाहर निकलते हैं और इसी तरह से डर की वजह से उस रात ये तीनों उस लड़की को अपने साथ लेकर सोने लगते हैं। दूसरी रात ये तीनों बिना अपने घर गए अपने पुराने बी के पीजी के पास आकर अपने दोस्तों से गपशप करने लगते हैं। यह तीनों यही सोचते हैं कि किसी भी तरह से आज रात यहीं पर टाल दें, लेकिन कुछ देर बात करने के बाद इनके दोस्त सोने चले जाते हैं। उसी वक्त बीके इन तीनों को लेकर एक जगह पर जाता है। वहाँ जाने के बाद बीके कुछ लड़कों को बहुत डांटता रहता है क्योंकि उन लड़कों ने बीके के पैसे नहीं दिए होते। बीके बीबी अज्जू और शशांक को दिखाकर कहने लगता है कि यह देखो ये तीनों मेरे आदमी हैं, अगर तुम लोगों ने पैसे नहीं दिए तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। यह सुनकर तीनों डर जाते हैं क्योंकि वो लड़के बीके के आदमी होते हैं और बीके उन्हें इनडायरेक्टली धमकी दे रहा होता है। अब इन तीनों के पास कोई दूसरा रास्ता नहीं होता। ये लोग वापस रंगा के घर जाने लगते हैं कि रास्ते में उन्हें रेड्डी के आदमी किडनैप कर लेते हैं। दरअसल रंगा रेड्डी को अपना गुरु मानता था, लेकिन रेड्डी रंगा से काफी जलता था और उसे मारना चाहता था। बीबी रेड्डी से बोलता है कि हम तीनों यहाँ पर पढ़ाई करने के लिए आए हैं और तुम दोनों के झगड़ों के बीच हमें मत खींचना। रेड्डी बोलता है कि मेरा और तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है, तुम तीनों बस मेरा एक काम करो, जब रंगा अकेला होगा तो तुम मुझे एक कॉल कर देना। यह बोलकर रेड्डी उन तीनों को जाने देता है। अब ये लोग रंगा के पास जाते हैं, लेकिन उस वक्त रंगा जैकी और रॉकी को पकड़ चुका होता है और उनको मारने की प्लानिंग कर रहा होता है। रंगा को दोबारा गुस्से में देखकर यह तीनों रंगा को सच नहीं बता पाते और उसी तरह का यहाँ का माहौल देखकर बहुत डरने लगते हैं और अपने घर आकर अपना सामान पैक करते हैं। यह लोग डिसाइड करते हैं कि अब यहाँ वापस अपने गांव चले जाएंगे और अगले साल किसी दूसरे कॉलेज में ज्वाइन कर लेंगे। लेकिन अज्जू अपने दोस्तों को एक आइडिया देता है। वह कहता है कि घर जाकर हम क्या बताएंगे कि हम कॉलेज क्यों छोड़ रहे हैं, हम एक काम करते हैं, हम दूसरे गांव चले जाते हैं और अपने फोन्स को स्विच ऑफ कर लेंगे और एग्जाम के टाइम वापस आ जाएंगे। अब ये लोग ऐसा ही करते हैं और दूसरे गांव जाकर एक पीजी में रहने लगते हैं। इधर रंगा बार बार बीबी को कॉल करता रहता है, लेकिन फोन स्विच ऑफ होने की वजह से उसे कुछ पता नहीं चलता। वो अपने आदमियों को भेजकर कॉलेज में हंगामा करवाता है और सबसे पूछताछ करने लगता है, लेकिन उनका कुछ भी पता नहीं चलता।
दूसरी तरफ़ इन तीनों को एक टीवी न्यूज़ चैनल के ज़रिए रंगा के हंगामे के बारे में पता चलता है। तो उसी वक्त बीबी अपना फ़ोन ऑन कर लेता है। तो रंगा बीबी को कॉल करने लगता है। दरअसल रंगा यही समझ रहा था कि किसी ने इन तीनों को किडनैप कर लिया है, इसलिए वो इनके लिए बहुत परेशान होकर इन तीनों को तलाश करते रहता है। अब बीबी रंगा को फ़ोन पिकअप करके कहने लगता है कि हम सेफ़ हैं और आज रात हम घर आ रहे हैं। रात में घर वापस आने के बाद रंगा बीबी को एक थप्पड़ लगाने की कोशिश करने लगता है, लेकिन मारता नहीं है। वो कहता है कि बिना बताए तुम सब कहाँ चले गए थे। बीबी बहुत गुस्से में आकर अपनी सारी बात रंगा को बताने लगता है कि किस लिए उन लोगों ने रंगा से दोस्ती की। इसके बाद बीबी यह कहता है कि हम तीनों यहाँ पर पढ़ाई करने के लिए आए हैं, हम तीनों को अकेला छोड़ दो। तो उसी वक्त रंगा अपने साथियों को यहाँ बुलाने लगता है। रंगा से डरकर ये तीनों किचन में जाकर छुप जाते हैं। दरअसल इस वक्त रंगा गुस्से में नहीं होता, वह बहुत दुखी होता है, क्योंकि जब वह अपनी टीनेज लाइफ में था तो उस जूस वाले बंदे को अपना बड़ा भाई मानता था, लेकिन उस बंदे ने रंगा को धोखा दिया, इसलिए रंगा ने बहुत दुखी होकर उसे मार डाला। अपनी माँ के गुजरने के बाद भी रंगा बहुत रोता है। रंगा रिलेशनशिप को इम्पोर्टेंस देता है, इसलिए बीवी की सारी बातें सुनने के बाद रंगा अपना चेहरा छुपाकर बहुत रोता है। इस तरह बीबी रेड्डी को कॉल करके बोलता है कि रंगा यहाँ पर अकेला है, तो रेड्डी अपने सारे आदमियों के साथ यहाँ पर आता है। रेड्डी को आता हुआ देखकर रंगा घर के सारे दरवाजे खिड़की बंद कर देता है और इन तीनों को यहीं पर रहने के लिए कहता है ताकि इन तीनों को कुछ नुकसान न पहुँचे। इसके बाद रेड्डी के आदमी रंगा को बहुत मारते हैं। इसी बीच रेड्डी रंगा को सच बताता है कि तुम्हारे तीनों बंदों ही ने तुम्हारे बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन दी है। ये बात जानने के बाद रंगा बहुत गुस्सा हो जाता है और अपनी माँ की कसम तोड़कर रेड्डी के आदमियों को मारने लगता है। रंगा का यह गुस्सा देखकर इन तीनों के तो होश ही उड़ जाते हैं। यह सोचते हैं कि आज तो ये गए, क्योंकि इन तीनों ने रंगा को धोखा दिया है। इधर रंगा अपने गुरु रेड्डी को भी मार देता है। उसके बाद जब रंगा इन तीनों को मारने के लिए आता है तो यह तीनों छुप जाते हैं। गुस्से में रंगा बोलता है कि मेरे पास जितने भी लोग काम करते हैं वह सिर्फ़ पैसों के लिए और मेरे पावर के लिए काम करते हैं, और इतने सालों बाद मैं तुमसे तीनों से कनेक्ट हो गया था। तुम तीनों को मेरा छोटा भाई मान रहा था, लेकिन तुम तीनों ने ही मुझे धोखा दिया। उसी वक्त रंगा के आदमी भी वहाँ पर आ जाते हैं और उन तीनों को ढूंढ कर निकालते हैं। रंगा इन्हें मारने ही वाला होता है कि इसी बीच बीवी की माँ बीवी को कॉल करने लगती है। उस वक्त वो फ़ोन रंगा के पास होता है। बीवी की माँ की आवाज़ सुनने के बाद रंगा का गुस्सा ठंडा होने लगता है। इसके बाद ये तीनों रंगा से माफ़ी मांगने लगते हैं, लेकिन रंगा अपने साथियों से कहने लगता है कि मैंने तुम लोगों को यहाँ पर इसलिए बुलाया है ताकि मैं तुम्हें ये बता सकूँ कि आज के बाद से हमारा इन तीनों का कोई भी रिलेशन नहीं है और कोई भी इन तीनों से बात नहीं करेगा। इसके बाद रंगा तीनों से बोलता है कि तुम तीनों पढ़ने के लिए आए हो ना, ठीक है पढ़ो, लेकिन अगर एग्ज़ाम में फेल हो गए तो तुम दोबारा मेरा गुस्सा देखोगे। अब कुछ दिनों बाद ये एग्ज़ाम देते हैं और इन तीनों के रिज़ल्ट आते हैं। शांतन तो सारे सब्जेक्ट में पास हो जाता है, लेकिन बीबी और अज्जू सिर्फ़ एक सब्जेक्ट में फेल हो जाते हैं। ये बात जब रंगा को मालूम चलती है तो वो अपने साथियों के साथ कॉलेज में आता है और एक छड़ी लेकर अपने साथियों से इन तीनों को सजा देने के लिए कहता है। यह तीनों रंगा को देखकर वहाँ से भागने लगते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहीं समाप्त होती है। मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को ये मूवी काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं दोस्तों एक और बेहतरीन मूवी के साथ। तब तक के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जय हिंद दोस्तों।